Hello friends, welcome है आपका अपना YouTube channel exam paper with Noor में। फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट किए कर रहे हैं या अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और bell icon को प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक करें ज़्यादा से ज़्यादा और अपने दोस्तों के पास शेयर करें, जो भी ग्रुप है दोस्तों। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Bihar Police को लेकर। Bihar Police सेट हम लोग आज करने वाले हैं बारह सेट नंबर, जो हम लोग एक से ग्यारह तक जो Guru Rahman sir का है कर चुके हैं। आज सेट नंबर बारह करने वाले हैं दोस्त। एक से पंद्रह तक वॉल्यूम वन का भी Guru Rahman sir का करा चुके हैं दोस्तों, तो अभी तक नहीं देखे हैं तो जाकर देख सकते हैं। दोनों सेट प्लेलिस्ट में सजाया गया है दोस्तों, बहुत सेट करा चुके हैं, आप लोग देख सकते हैं। और इस सेट को भी आप लोग पूरा देखिए और आपका कितना नंबर आ रहा है एनालिसिस कीजिए, मॉक टेस्ट को पूरा लगाइए और कितना स्कोर आ रहा है कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्त। दोस्तों ये रहा मॉडल practice set ट्वेल्व। तो चलिए इसका क्वेश्चन और पहला देखते हैं दोस्तों। कौन पेन कॉपी लेकर आप लोग बैठ जाइए और अच्छे से इस, इस पेपर को लगाइए। आपका कितना नंबर आ रहा है, स्कोर कितना स्कोर आ रहा है कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए। और आपको ये वीडियो कैसा लगा एक अच्छा सा कमेंट पोस्ट कीजिए दोस्तों, ताकि आपके पोस्ट को इस वीडियो अगला वीडियो में दिखाया जा सके और उस पर प्रतिक्रिया दिया जा सके। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट दोस्तों, निम्नलिखित में से सबसे अधिक क्रियाशील धातु कौन सी है? सबसे अधिक क्रियाशील धातु कौन सी है? सोडियम, कैल्शियम, पोटेशियम, एल्युमिनियम। तो ये चारों में कौन सा सबसे क्रिया अधिक क्रियाशील होता है दोस्तों? तो इसका आंसर होगा two potassium. Question number two देखते हैं दोस्तों, फटाफट देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू। निम्नलिखित में से किस पदार्थ की उपस्थिति के कारण आतिशबाजी में हरा रंग उत्पन्न होता है दोस्तों? तो हरा रंग किसके चलते होता है? तो इसका आंसर होगा चार स्ट्रांसियम। और लाल रंग बेरियम के चलते होता है दोस्तों, लाल हो जाएगा तो बेरियम और हरा स्ट्रांसियम। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। रक्त का निम्नलिखित में से कौन सा भाग शरीर प्रतिरक्षा का कार्य करता है दोस्तों? कौन सा भाग शरीर में प्रतिरक्षा का कार्य करता है, रोगों से लड़ने का कार्य करता है? तो क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर क्या होगा? सी, श्वेत रक्त कोशिकाएं डब्ल्यू बी सी। इसका कार्यकाल कितना होता है? तीन दो से चार दिन तक जीवित रहता है दोस्तों। और रक्त, लाल रक्त आरबीसी कितने दिन तक? तो एक सौ बीस दिन तक दोस्तों। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर, उभयचर जीवधारियों के हृदय के कोष्टक की संख्या निम्नलिखित में कितनी होती है दोस्तों? हृदय में कोष्टकों की संख्या बताइए। क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार का आंसर टू, उभयचर में कितनी होती है? थ्री होती है। मनुष्य में स्तनधारी में कितनी होती है? तो चार होती है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। द प्रोटीन फैक्ट्री निम्नलिखित में से कौन सा किस कोशिकांग को कहा जाता है प्रोटीन की फैक्ट्री? क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर होगा टू, राइबोसोम को। माइटोकॉन्ड्रिया का क्या कहा जाता है? तो पावर हाउस, पावर हाउस दोस्तों कहा जाता है। लाइसोसोम को क्या कहा जाता है? तो आत्महत्या की थैली, आत्महत्या की थैली कहा जाता है दोस्तों। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित कार्बोहाइड्रेट में से कौन सा कार्बोहाइड्रेट मानव को शरीर का पाचन करने में असमर्थ है?
तो किसका पाचन हम लोग नहीं कर सकते हैं दोस्तों? तो सेलुलोज का पाचन हम लोग नहीं कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर चार होगा, सेलुलोज का पाचन नहीं कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। सोरा जो बारूद बनाने में सहायक है उसका रासायनिक नाम निम्नलिखित में से, क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर बताइए आप लोग फटाफट दोस्तों। Potassium chloride, potassium sulphate, potassium nitrate, potassium carbonate. इसका आंसर क्या होगा? तो सेवन का आंसर क्या होगा दोस्तों? तो सी पोटेशियम नाइट्रेट। चलिए क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। द्रवित ब्यूटेन एवं आइसोब्यूटेन को मिश्रण को क्या कहा जाता है दोस्तों? द्रवित ब्यूटेन एवं आइसोब्यूटेन के मिश्रण को क्या कहा जाता है दोस्तों? तो क्वेश्चन नंबर एट का आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर एट का answer C LPG, liquefied petroleum gas, LPG का फुल फॉर्म होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। पुष्प तथा सॉरी पुष्प का नर जनन भाग निम्नलिखित में से कौन सा है दोस्तों? तो इसको क्या बोलते हैं दोस्तों? पुष्पकेसर। इसका क्या हो जाएगा आंसर? टू पुष्पकेसर। और स्त्री जनन भाग क्या होगा? तो स्त्री केसर। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। हाइड्रोजन परमाणु की संरचना और विकिरण का क्वांटम सिद्धांत का नियम किस वैज्ञानिक द्वारा किया गया है? तो बताइए दोस्तों इसका नंबर क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर क्वांटम सिद्धांत को किसने, तो इसका आंसर होगा सी नील्स बोर। लेकिन इसके मैक्स प्लांक, आप लोग इसका बताइएगा आंसर कमेंट बॉक्स में भी दोस्तों। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए। रुकी हुई गाड़ी के अकस्मात चलने से यात्री पीछे की ओर झुक जाता है, यह किस कारण से होता है दोस्तों? तो रुकी हुई गाड़ी में तो इसका होगा एक विराम जड़त्व के कारण लोग स्थिर रहते हैं और जब गाड़ी गतिशील होती है तो स्थिरता का जड़त्व रहता है, इसलिए लोग पीछे की ओर झुक जाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं। चेचक का टीका का आविष्कार निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक द्वारा किया गया था? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आंसर आप लोग बताइए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का ऑप्शन इधर है। Question number Priestley, Edward Jenner, Lloyd Funk. इसका क्या होगा आंसर दोस्तों? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आंसर क्या होगा? टू एडवर्ड जेनर। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन, विद्युत प्रेस जिसको बोलते हैं स्त्री प्रेस कल जी ओकर कहल जाला प्रेस कल जाला जोना से, निम्नलिखित में से किस धातु का बना होता है दोस्तों? प्रेस। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर क्या होगा? सी अभ्रक का बना होता है। लेकिन उसमें कौन सा तार प्रयोग होता है? नाइक्रोम भी प्रयोग होता है तार, लेकिन अभ्रक का बना होता है, ताकि अभ्रक क्या होता है? कुचालक होता है विद्युत का। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह, वायुमंडल में प्रकाश विभिन्न दशाओं में बिखरने की घटना को क्या कहते हैं? तो क्वेश्चन नंबर चौदह का आंसर क्या होगा दोस्तों? तो सी प्रकीर्णन। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, चिकित्सा के क्षेत्र में चिकित्सा के क्षेत्र में में जैसे सीटी स्कैन इत्यादि में किस विद्युत चुंबकीय तरंग का प्रयोग किया जाता है दोस्तों? तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का आंसर होगा टू, एक्स किरणों का। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह, चुंबक को गर्म करने पर चुंबक के चुंबकत्व पर क्या प्रभाव पड़ता है दोस्तों? तो गर्म किया जाएगा चुंबक का तो उसका प्रभाव क्या पड़ेगा? तो क्वेश्चन नंबर सोलह का आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर सोलह का एक आंसर एक, यानी घट जाता है चुंबक का प्रभाव गर्म करने पर। क्वेश्चन नंबर सत्रह, लालटेन की बत्ती से मिट्टी का तेल मिट्टी का तेल बत्ती के धागे के बीच ऊपर चढ़ता है, यह निम्न में से किस घटना के कारण संभव है दोस्तों? तो इसका क्या होगा आंसर दोस्तों? तो केशिकत्व, इसका आंसर सी केशिकत्व के कारण। चलिए क्वेश्चन नंबर अठारह, जब एक साबुन के बुलबुले को आवेशित किया जाता है तो इसकी त्रिज्या बढ़ जाती है, इसकी त्रिज्या कम हो जाती है, त्रिज्या बढ़ती रहती है या संकुचित हो जाती है। तो क्वेश्चन नंबर अठारह का आंसर क्या होगा दोस्तों? तो ए क्या होगा? ए, इसकी त्रिज्या बढ़ जाती है। चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखते हैं। बेरी बेरी बीमारी होने पर शरीर का कौन सा अंग सबसे अधिक प्रभावित होता है दोस्तों? तो इसका क्या होगा दोस्तों? बेरी बेरी। तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस का आंसर क्या होगा? तो टू क्या? तंत्रिका तंत्र। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं। फाइलेरिया रोग निम्नलिखित में से किस कीट के कारण उत्पन्न होता है? बताइए दोस्तों। फाइलेरिया रोग क्या होता है? हाथी का पाँव जाता है, पाँव में काटेगा, मच्छ मच्छर काट देता है तो फूल जाता है बहुत ज़्यादा, तो उसमें फाइलेरिया कहते हैं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आंसर क्या होगा? टू, मादा क्यूलेक्स मच्छर। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, छोटी माता हो जाने पर शरीर में कौन सी वैक्सीन लेना पड़ता है दोस्तों? तो क्या होगा छोटी माता? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का आंसर क्या होगा दोस्तों? तो A, rubella vaccine, rubella vaccine. चलिए क्वेश्चन नंबर बाईस, वायुयान की चाल को ध्वनि की चाल के पदों में मापने वाला यंत्र निम्नलिखित में से कौन सा है? तो क्वेश्चन नंबर बाईस का आंसर क्या होगा दोस्तों? तो क्वेश्चन नंबर बाईस का आंसर मैक मीटर। चलिए क्वेश्चन नंबर तेईस, बालू पर उगने वाला पौधे को क्या कहते हैं दोस्तों? तो बालू पर उगने वाले पौधों को कहते हैं सी सेमियोफाइट्स। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, जीवन की मूलभूत इकाई क्या है दोस्तों? तो कोशिका होती है। इसका एक आंसर क्या होगा? एक। ट्वेंटी फाइव, स्याही बनाने में कौन सा अम्ल काम में लाया जाता है? ट्वेंटी फाइव का आंसर क्या होगा दोस्तों? तो टू, फ्यूमेरिक अम्ल। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, पेनिसिलिन का निर्माण निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया जाता है दोस्तों? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का आंसर आप लोग फटाफट टन लगाइए एकदम। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का आंसर कवक द्वारा, पेनिसिलिन कवक से अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने खोज किया था। किस वस्तु का प्रतिबिंब आंख के किस भाग पर बनता है? किसी वस्तु का प्रतिबिंब आंख के क्या बनता है? रेटिना यानी दृष्टि पटल पर। दृष्टि पटल किसको बोलते हैं? रेटिना को।
चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, चुंबकीय क्षेत्र का मानक मात्रक क्या होता है? चुंबकीय क्षेत्र। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का आंसर क्या होगा दोस्तों? तो टू गॉस, चुंबकीय क्षेत्र गॉस। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, निम्नलिखित में से कौन हमारे शरीर को ऊर्जा नहीं प्रदान करता है परंतु शरीर में के कार्य के लिए आवश्यक है? तो कौन सा दोस्तों? तो विटामिन क्या होता है? ऊर्जा नहीं प्राप्त करता है लेकिन शरीर के कार्य के लिए आवश्यक है दोस्तों, रोगों से लड़ने के लिए। तो क्या होगा ट्वेंटी नाइन का आंसर सी। चलिए क्वेश्चन थर्टी देखते हैं, कैलवेराइट निम्न में किसका अयस्क है दोस्तों? तो कैलवेराइट क्वेश्चन नंबर थर्टी का आंसर ए क्या सोना का अयस्क है कैलवेराइट। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, भारत का सबसे छोटा नेशनल हाईवे निम्नलिखित में से कौन सा था? भारत का सबसे छोटा नेशनल हाईवे निम्नलिखित में से कौन सा था दोस्तों? इकतीस का N H four forty seven A छोटा हाईवे है दोस्तों। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, भारत में जनसंख्या में किस वर्ष कम कमी देखने को मिली जिसे महाविभाजक वर्ष के नाम से जाना जाता है दोस्तों, जिसे विभाजक वर्ष के, तो उन्नीस सौ इक्कीस में महाविभाजक। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित जलधारा में से कौन सी एक जलधारा गर्म जलधारा है? बताइए दोस्तों, कौन सी एक जलधारा गर्म जलधारा है? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का आंसर ब्राजील जलधारा। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी भूमध्य रेखा को दो बार काटती है? बताइए दोस्तों, भूमध्य रेखा को दो बार काटने वाली नदी कौन सी है? तो आंसर दो कांगो नदी। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, स्त्री को जुआ एवं शराब के समान निम्नलिखित में से किस ग्रंथ को कहा गया है? किस ग्रंथ में कहा गया है स्त्री को जुआ और शराब के तीसरा दोष माना गया है स्त्री को? तो क्वेश्चन नंबर इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? तो इसका आंसर सी क्या मैत्रिणी संहिता, मैत्री संहिता, मैत्रीपणी संहिता में। चलिए क्वेश्चन नंबर छत्तीस, भारत प्रारंभ में निम्नलिखित में से किसका हिस्सा हुआ करता था? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का आंसर टू गोंडवाना लैंड का। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, शिवालिक हिमालय को नेपाल में निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है दोस्तों? तो शिवालिक हिमालय को नेपाल में निम्नलिखित में किस नाम से जाना जाता है? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का आंसर सी क्या चूड़िया मुड़िया, क्या चूड़िया मुड़िया, इसका आंसर होगा चूड़िया मुड़िया। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, स्पेन का राष्ट्रीय खेल क्या है दोस्तों? स्पेन का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो स्पेन का राष्ट्रीय खेल थर्टी एट का आंसर क्या होगा? साढ़ों का युद्ध, साढ़ों का युद्ध स्पेन में होता है दोस्तों। भारत में भी होता है, कहाँ? तमिलनाडु में, जिसको बोलते हैं जलीकट्टू, जलीकट्टू त्यौहार मनाया जाता है, उसमें होता है दोस्तों। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखते हैं।
थर्टी एक अरे तीन लेखा बुझाता उ। हाँ बोली।
कहाँ अथुए नहीं क्या हम्म?
क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन दोस्तों, उनचासवीं समानांतर रेखा निम्न में से किस के बीच स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का आंसर क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का आंसर ए क्या है? यूएसए कनाडा। चलिए question number forty, Reserve Bank of India के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी का आंसर क्या होगा? तो सी ओसबर्न, ओसबर्न होता है, ओसबर्न स्मिथ। चलिए question number forty one, plan of economics पुस्तक के लेखक निम्नलिखित में कौन है दोस्तों? तो प्लान ऑफ इकोनॉमिक्स की पुस्तक लेखक मार्शल हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, किस मुगल शासक ने अंग्रेजों को शाही फरमान जारी करके बंगाल में व्यापार में छूट प्रदान की है दोस्तों? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू का आंसर बताइए आप लोग फटाफट टनाटन। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू का आंसर होगा चार, फर्रुखसियर। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, भारतीय संविधान सभा द्वारा राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया गया था? तो राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया गया था दोस्तों? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री का आंसर होगा टू, बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर देखते हैं। सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर का आंसर बताइए। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर का आंसर क्या होगा? एक, पश्चिम बंगाल में। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, निम्नलिखित पुरस्कारों में से भारत का दूसरा सबसे बड़ा पुरस्कार कौन सा है? क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव का आंसर क्या होगा? तो two, Padma Vibhushan. Question number forty six, Bharatanatyam किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? भारतनाट्यम किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स का आंसर होगा ए, क्या? तमिलनाडु। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, विश्व श्रमिक दिवस यानी मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? विश्व श्रमिक दिवस मजदूर दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? तो आप सभी को पता होगा एक मई। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, बेसबॉल के खेल के परिसर को निम्न में से क्या कहा जाता है? बेसबॉल के खेल के परिसर को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है दोस्तों? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट का आंसर होगा एक, डायमंड कहा जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, ब्रह्मपुत्र नदी को अरुणाचल प्रदेश में किस नाम से जाना जाता है? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन का आंसर होगा टू, क्या? दिहांग नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? क्या एशियाई विकास बैंक यानी एडीबी, एडीबी का मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? तो मनीला, मनीला में, फिलीपींस मनीला। चलिए क्वेश्चन, सॉरी दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, विदेशी मुद्रा की तुलना में जानबूझकर मुद्रा का मूल्य कम करना कहलाता है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन का क्या कहलाता है? अवमूल्यन। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू, दिल्ली सल्तनत का वह शासक था जो गुलरुखी नाम से कविता लिखा करता था। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू का आंसर क्या होगा दोस्तों? तो सी, सिकंदर लोदी। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, तुगलकनामा तुलुगुमा नीति का प्रयोग सर्वप्रथम किस युद्ध में किया गया था दोस्तों? तो क्वेश्चन नंबर 53 का आंसर क्या होगा? एक, तराइन के प्रथम युद्ध में। चलिए क्वेश्चन नंबर 54, निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह भारत का कम गहरा बंदरगाह है? तो क्वेश्चन नंबर 54 का आंसर होगा टू, क्या तुतकोरिन। चलिए क्वेश्चन नंबर 55, 2023 के अनुसार दलहन के उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान पर कौन सा देश है? तो क्वेश्चन नंबर 55 का आंसर क्या होगा? तो एक, क्या एक, भारत। क्वेश्चन नंबर 56, निम्न विकल्प में कौन सही सुमेलित नहीं है? दामोदर छोटानागपुर पठार, स्वर्ण रेखा छोटानागपुर पठार, महानदी सिंधवा पहाड़ी और माही बालेश्वर। तो इसमें कौन सुमेलित नहीं है दोस्तों चारों में? तो क्वेश्चन नंबर 56 का आंसर क्या होगा? तो चार, माही नदी महाबलेश्वर नहीं होगा दोस्तों, यानी यह सुमेलित नहीं है, तो इसका आंसर चार। चलिए क्वेश्चन नंबर 57, क्वेश्चन नंबर 57 देखते हैं दोस्तों। सुखना झील निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर 57 का आंसर आप लोग फटाफट टन बताइए। तो क्या होगा इसका आंसर? टू, हरियाणा में। चलिए क्वेश्चन नंबर 58, खनन के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी निम्नलिखित में से कौन सी है? खनन के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी निम्नलिखित में कौन सी है? तो क्वेश्चन नंबर 58 का आंसर क्या होगा? तो सी, लाल मिट्टी। चलिए क्वेश्चन नंबर उनसठ, शेरशाह सूरी द्वारा अंतिम अभियान कौन था जिसके विरुद्ध अभियान में उक्का चलाने के क्रम में उनकी मौत हो गई थी दोस्तों? तो क्वेश्चन नंबर उनसठ का आंसर सी, कालिंजर के विरुद्ध अभियान, कालिंजर के विरुद्ध अभियान में उनकी मृत्यु हो गई थी दोस्तों। तो चलिए क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर सिक्सटी देखते हैं दोस्तों। भारत का पहला जैव आरक्षित क्षेत्र निम्नलिखित में से कौन सा है? तो क्वेश्चन नंबर साठ का आंसर क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर साठ का आंसर होगा एक, Nilgiri biosphere. Question number sixty one, हाल ही में आकाशवाणी ने छत्तीसगढ़ में किस भाषा में एक साप्ताहिक समाचार बुलेटिन लॉन्च किया है? तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन का क्या होगा आंसर? तो चार, गोंडी। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू देखते हैं। चौदह दशमलव चालीस रुपये प्रति किलोग्राम की गेहूं से ग्यारह दशमलव चालीस रुपये प्रति किलोग्राम गेहूं के साथ किस अनुपात में मिले जाए कि मिश्रण को मूल्य बारह दशमलव साठ रुपये प्रति किलोग्राम हो जाए? तो क्वेश्चन नंबर बासठ का आंसर फटाफट बता देते हैं दोस्तों, आप लोग बना लीजिएगा, आसान में थे। तो क्वेश्चन नंबर सी टू नंबर तीन। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, लंबोदर में कौन सा समास है दोस्तों? तो लंबा उदर, जिसका लंबा उदर लंबोदर कहते हैं, तो इसमें कौन सा समास है दोस्तों? सिक्सटी थ्री का आंसर होगा क्या? चार, बहुव्रीहि। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर देखते हैं। हाल ही में निम्नलिखित में से किस राज्य में खोंजोम दिवस मनाया गया है? खोंजोम कौन सा दिवस? तो देख सकते हैं आप लोग खोंजोम दिवस। तो क्वेश्चन नंबर चौसठ का आंसर क्या होगा? सी, मणिपुर में खोंजोम मणिपुर। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव देखते हैं। Select the most appropriate synonyms of the given word. Deplete का क्या होगा दोस्तों? तो सिक्सटी फाइव का आंसर क्या होगा? तो two, reduce. Question number sixty six, Harappa के किस स्थल से घोड़ा का अस्थिपंजर प्राप्त हुआ है? तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स का आंसर होगा सी, सूतपोतरा। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन देखते हैं। हाल ही में मोहम्मद शहाबुद्दीन किस देश के नए राष्ट्रपति नियुक्त किए गए? मोहम्मद शहाबुद्दीन दोस्तों, तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन का आंसर चार, बांग्लादेश के। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट का आंसर डायरेक्ट बता देते हैं, आप लोग देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट का आंसर टू, क्या तीस वर्ष। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन, दिए गए शब्दों में भिन्न अर्थ वाले शब्द हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन का आंसर क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन का आंसर टू दिन। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्तर देखते हैं। हाल ही में कौन सा देश ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक का नया सदस्य बना है? तो क्वेश्चन नंबर सत्तर का आंसर क्या होगा? तो टू मिस्र। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन देखते हैं दोस्तों। Select the word which means the same as the group of word given. A person living in the same age with another. तो क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन का आंसर क्या होगा दोस्तों? तो चार, कंटेम्प्ररी। चलिए क्वेश्चन नंबर कंटेम्प्ररी मीन्स अस्थाई। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, क्वेश्चन नंबर बहत्तर देखते हैं। जिन प्रश्नों का उत्तर सदस्य तुरंत चाहता है सदन में ऐसे प्रश्न को निम्नलिखित में के से के, क्या कहा जाता है दोस्तों? तो क्वेश्चन बहत्तर का आंसर क्या होगा? टू, तारांकित प्रश्न। चलिए क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, हाल ही में पशु चिकित्सा और आयुर्वेद विषय पर अंतर्राष्ट्रीय आयुर्वेद कॉन्क्लेव का उद्घाटन कहाँ किया गया है दोस्तों? क्वेश्चन नंबर तिहत्तर का आंसर क्या होगा? तो चार, हरिद्वार में। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर देखते हैं, चौहत्तर, दाम लगाना मुहावरे का सही अर्थ निम्नलिखित में से कौन सा है? तो क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर का आंसर क्या होगा? तो सी, मूल्य आंकना। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव देखते हैं। MATH है सेवेंटी फाइव देखते हैं दोस्तों। चार कमाने वाले सदस्यों के परिवार की औसत आय पंद्रह हजार एक सौ तीस थी रुपये थी। इनमें से एक पुत्री का विवाह हुआ तब वह घर से विदा हो गई। इस परिवार की औसत आय घटकर चौदह साठ हो गई। तो विवाहित पुत्री की आय कितनी थी? क्वेश्चन नंबर पचहत्तर का आंसर क्या होगा दोस्तों? तो चार से इसको गुणा कर दीजिए और तीन से इसको, तीन से इसको गुणा कर दीजिए, क्योंकि एक चली गई तो तीन बचा, और गुणा कर कर घटा दीजिए दोस्तों, आ जाएगा आंसर। तो इसका आंसर आप हम डायरेक्ट बता देते हैं क्या आ जाएगा। पचहत्तर का क्या होगा आंसर? तो एक, सोलह हजार पाँच सौ चालीस। चलिए क्वेश्चन नंबर छिहत्तर देखते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य में कोप इंडिया एक्सरसाइज का आयोजन किया गया है? कोप इंडिया एक्सरसाइज दोस्तों, कोप इंडिया एक्सरसाइज का। तो क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स का आंसर क्या होगा? टू, पश्चिम बंगाल में। Question number seventy seven, select the wrongly spelled word. इसमें कौन सा गल-, गलत है दोस्तों? तो कॉम्प्रोमाइज गलत है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन का आंसर क्या होगा? ए, कॉम्प्रोमाइज क्या है? गलत है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट देखते हैं। जालियांवाला बाग हत्याकांड निम्नलिखित में से किस वर्ष हुआ था दोस्तों? तो आप सभी को पता होगा उन्नीस सौ उन्नीस में। कब? तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था दोस्तों। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन, दस सेंटीमीटर त्रिज्या के एक ठोस गोले को पिघलाकर बराबर त्रिज्या वाले आठ ठोस गोले में ढाला जाता है, तो ऐसे प्रत्येक गोले की त्रिज्या क्या हो गई दोस्तों? तो इसका सूत्र क्या होता है? फोर बटा में तीन पाई आर क्यू होता है और फोर बटा में तीन पाई आर क्यू. आर मान लीजिए दस का और आर मान लीजिए छोटका आठ आठ का, तो फोर पाई फोर पाई कट जाएगा तो दस आर क्यू होता है, दस दस गुणे दस और आठ आठ गुणे आठ, तो ऐसे कितने गोल बनाए तो कटा दीजिए आप लोग, आंसर आ जाएगा दोस्तों। और उसकी त्रिज्या क्या होगी दोस्तों? वो आठ छोटे गोलों में ढाला जाता है दोस्तों। इसका आंसर ट्वेंटी सेवेंटी नाइन का आंसर क्या होगा? एक पाँच सेंटीमीटर। चलिए क्वेश्चन नंबर अस्सी देखते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार के साथ भारत ने टेक्सटाइल पार्क स्थापित करने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो क्वेश्चन नंबर अस्सी का आंसर क्या होगा दोस्तों? तो चार, उत्तर प्रदेश सरकार। चलिए क्वेश्चन नंबर इक्यासी, माधु माधुर्य गुण का किस रस में प्रयोग किया गया है दोस्तों? क्वेश्चन नंबर इक्यासी का आंसर क्या होगा? तो टू, श्रृंगार रस में। चलिए क्वेश्चन नंबर एटी टू, हाल ही में विश्व बैंक ने किस देश में जूनोटिक रोग निवारण के लिए जूनोटिक लिखा है दोस्तों, जेनेटिक जूनोटिक बयालीस मिलियन डॉलर की मंजूरी दी है दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर बयासी का आंसर होगा ए, क्या भारत सरकार। चलिए चलिए क्वेश्चन नंबर तिरासी, select the correct passive from the given sentence. Who killed Ravan, तो हु का क्या हो जाएगा? बाई होम, और किल्ड है तो वाज, तो क्या होगा? तो रावण। तो क्वेश्चन नंबर तिरासी का आंसर क्या होगा? एक, by whom was Ravan killed. चलिए क्वेश्चन नंबर चौरासी देखते हैं। निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत संघ की राजभाषा हिंदी तथा लिपि देवनागरी का वर्णन किया गया दोस्तों? तो क्वेश्चन नंबर चौरासी का आंसर होगा एक, अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस के तहत। चलिए क्वेश्चन नंबर एटी फाइव, हाल ही में वुपला प्रणीत पंद्रह वर्ष के हैं जो भारत के बयासीवें ग्रैंड मास्टर बने, वे निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है, यानी किस राज्य से संबंध रखते हैं दोस्तों? तो क्वेश्चन नंबर एटी फाइव का आंसर क्या होगा? तो चार, तेलंगाना से संबंध रखते हैं। क्वेश्चन नंबर एटी सिक्स, परोक्ष का विलोम शब्द निम्न में से कौन सा अधिक उपयुक्त है? क्वेश्चन नंबर एटी सिक्स का आंसर होगा सी, क्या प्रत्यक्ष, परोक्ष का विलोम शब्द प्रत्यक्ष होता है। क्वेश्चन नंबर सतासी, मैं था दोस्तों, आप लोग बता लीजिएगा फटाफट, इसका आंसर हम डायरेक्ट बताते हैं। तो क्वेश्चन नंबर एटी सेवन का आंसर क्या होगा? तो चार छः घंटा। चलिए क्वेश्चन नंबर एटी एट देखते हैं। हाल ही में महान फुटबॉलर एटिनिया काबिजल का निधन हो गया, वे किस देश के संबंधित हैं? तो इसका आंसर सी, मैक्सिको, मैक्सिको। चलिए क्वेश्चन नंबर नवासी देखते हैं। Select the most appropriate meaning of the idiom upset someone's the apple cart, क्या होगा दोस्तों? तो क्वेश्चन नंबर नवासी का आंसर क्या होगा? फटाफट टनाटन आप लोग बताइए। तो क्वेश्चन नंबर नवासी का आंसर होगा C, doing something that fails someone plans. चलिए क्वेश्चन नंबर नब्बे देखते हैं, कनिष्क, कनिष्क, कनिष्क गलत लिखा है, मुधानी से होता है, के द्वारा शक संवत कब चलाया गया? तो शक संवत कब हुआ था दोस्तों? तो क्वेश्चन नंबर नब्बे का आंसर कब होगा? तो टू अठहत्तर ईस्वी में हुआ दोस्तों। चलिए क्वेश्चन नंबर इक्यानवे, पचास परसेंट अम्लीय नौ लीटर द्रव में कितना पानी मिलाया जाए कि अम्लीयता सांद्रता तीस परसेंट रह जाए? तो क्वेश्चन नंबर इक्यानवे का आंसर क्या होगा? तो टू क्या छः लीटर। क्वेश्चन नंबर संतानवे, द गोल्डन ईयर्स नामक पुस्तक निम्नलिखित में से किस लेखक द्वारा लिखी गई द गोल्डन ईयर्स? बताइए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर बानवे का आंसर क्या होगा? तो एक रस्किन बॉन्ड। चलिए क्वेश्चन नंबर तिरानवे देखते हैं। Mother said the Avika finish this sums before you go to the park. Question number 93 का आंसर क्या होगा? तो इसका होगा दोस्तों C, mother told Avika to finish the sum B before she went to park. Question number 94 देखते हैं। यदि एक कुत्ता 6 किलोमीटर घंटा की चाल से दौड़ता है और तो उसे 75 मीटर भुजा वाले एक वर्गाकार मैदान का चक्कर लगाने में कितना मिनट समय लगेगा? क्वेश्चन नंबर 94 का आंसर क्या होगा? एक, तीन मिनट। क्वेश्चन नंबर 95, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा तकनीकी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए पॉलिटेक्निक चलो अभियान शुरू किया है दोस्तों? क्वेश्चन पंचानवे का आंसर सी उत्तर प्रदेश। चलिए क्वेश्चन नंबर छियानवे, एक छात्रावास में साठ लड़कों के लिए पंद्रह दिन के लिए भोजन की व्यवस्था है। यदि पाँच दिन बाद छात्रावास में पंद्रह लड़के और आ गए तो शेष भोजन कितने दिनों के चलेगा? तो क्वेश्चन नंबर छियानवे का आंसर एक, पाँच दिन। क्वेश्चन नंबर संतानवे, select the most appropriate antonyms of the given word. Candid का क्या होगा दोस्तों? क्वेश्चन नंबर संतानवे का आंसर एक, डेबियस। क्वेश्चन नंबर अंठानवे देखते हैं। उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त जज को पेंशन दी जाती है। क्वेश्चन नंबर अंठानवे का आंसर होगा टू, भारत की संसद निधि से। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे, प्रांत के राजस्व वसूलने वाले अधिकारी को मुगल प्रशासन में क्या कहा जाता है दोस्तों? तो क्वेश्चन नंबर निन्यानवे का आंसर टू, दीवान। क्वेश्चन नंबर सौ, सीताकुंड बिहार के किस जिला में अवस्थित है? तो क्वेश्चन नंबर सौ का आंसर क्या होगा दोस्तों? टू, मुंगेर। तो दोस्तों इस तरह से हम लोगों ने आज सेट नंबर बारह का जो Guru Rahman sir का वॉल्यूम टू का है सेट नंबर बारह, आज हम लोग सौ क्वेश्चन पूरा कर लिए हैं दोस्तों। आपका इसमें कितना स्कोर आ रहा है कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन कीजिए, और आपको ये वीडियो कैसा लगा ये भी, भी, ये भी कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए दोस्तों। और अभी तक ने अपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यहाँ पे मेरे चैनल का लोगो आएगा, अभी टिप कर सब्सक्राइब का बटन आएगा, सब्सक्राइब कर सकते हैं। और यहाँ पे सेट नंबर ग्यारह आएगा, अभी जाकर देख सकते हैं दोस्तों। तो ज़्यादा कुछ नहीं, जय हिंद। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।